Hello, welcome again, good morning to all of you on this platform Barabanki Genius Coaching. और आप देख रहे हैं आपका सेशन english का जो चल रहा था, spoken english का, कम्युनिकेशन english का, या कह लीजिए किस तरीके से आप अपनी इंटरपर्सनल स्किल्स को इम्प्रूव करें। इसमें दो तीन बातें मैंने आपको पिछले लेक्चर्स में बताई कि एक तो आपको अपने सेंटेंसेस जो आप हिंदी में बोलते हैं उसको english में ट्रांसलेट करने की एबिलिटी आप सीखें, उसके लिए टिप्स मैं आपको दे रहा हूँ। और वोकेबलरी बिल्डअप के लिए आपको रोज़ पांच वोकेब्स दे रहा हूँ जो आप डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं। इसी कंटिन्यूएशन में आज का जो वीडियो है ये एक स्टोरी पर बेस्ड है। स्टोरी कुछ इस तरीके से है कि हिंदी में मैं स्टोरी नरेट करता हूँ आपको, और उसके जो इम्पोर्टेंट वर्ड्स हैं वोकेबलरी के फॉर्म में I will write down on the black board, on the white board, और उसके बाद आप उसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा। फिर जैसा आप पिछले भी करते आए हैं उस स्टोरी को अपने शब्दों में लिखिएगा, हिंदी से english ट्रांसलेट करिएगा, फिर जो english का वर्जन होगा उसको थोड़ा लाउडली पढ़िएगा। और आप ये काम पिछले अगर लगातार आठ दस दिन पंद्रह दिन कर लेंगे तो कहीं ना कहीं आपका जो english का एक डर है, जो हेजिटेशन है, वो निश्चित रूप से दूर होगी। और आप जानते हैं कि कोई भी चीज़ जिससे अगर हमें डर लगता है तो उसके दूर जाने से काम नहीं चलेगा। जिसको आपको डर लगता है उसके पास जाने से, यानी कि उसको आप जितना रेगुलर तरीके से करेंगे वो उतना ही ज़्यादा आपको थोड़ा सा इंटरेस्ट इंटरेस्ट क्रिएट होगा, और जब इंटरेस्ट होगा तो आप चीज़ें बेहतर कर पाएंगे। ठीक है, तो चलिए आज की स्टोरी शुरू करते हैं, नरेट करते हैं स्टोरी हिंदी में, और उनके इंपॉर्टेंट वर्ड्स आपके सामने बोर्ड पे होंगे। ठीक, चलिए स्टार्ट करते हैं। एक बार की बात है, वंस अपॉन अ टाइम, या वंस कहते हैं जिसको आप, एक लड़का था, there was a boy, once upon a time there was a boy, correct. वह परेशान था, परेशान नहीं समझते, वह उलझा उलझा था। उलझा मतलब जैसे साइंस पढ़ना हो तो मैथ्स के बारे में सोच रहा हो, english पढ़ना हो तो जी एस के बारे में सोच रहा हो, नहीं समझे? यानी कि वो पर्टिकुलर किसी एक चीज़ पर फोकस नहीं कर पाता था, लेकिन वो अपनी लाइफ में कामयाब होना चाहता था। यानी कि वो लड़का बहुत ही कंफ्यूज था, आप एक शब्द में कहें तो। There was a boy who, अब यहाँ पर एक वर्ड लिख रहा हूँ, या याद रखिएगा, आपने english में कंफ्यूज्ड वर्ड पढ़ा है। कंफ्यूज का ही दूसरा वर्ड है एडल्पेटेड, एडल्पेटेड। अब ये वर्ड सॉरी ये वर्ड आपको अपनी वोकेबलरी में इन्हेंस करना पड़ेगा कि व्यक्ति अगर एक चीज़ से फोकस नहीं कर पाता है, परेशान या आपके लिए कंसंट्रेशन नहीं कर पाता है, कंफ्यूजन में रहता है, तो कंफ्यूज वर्ड पॉपुलर है और ये आपको कॉम्पिटिटिव english में मिलेगा कि एडल्पेटेड। तो आपने क्या कहा, once upon a time there was a boy, he was addlepated, या कुछ लोग एडल्ट ब्रेन्ड भी कहते हैं, है ना, यानी कि एक चीज़ पर जिसका फोकस नहीं हो। ठीक, वो बहुत परेशान था, लेकिन वो कामयाब होना चाहता था। He wants he wanted to be a successful person. उसने अपनी समस्या अपनी माँ को बताई। He narrated he narrated his, अब यहाँ पर देखिए एक वर्ड मैंने बताया आपको, उसने अपनी परेशानी, तो परेशानी के लिए आपके पास प्रॉब्लम वर्ड है जो आप बोलते हैं, लेकिन he narrated his trauma. Trauma मतलब दुखड़ा, जो उसका कष्ट था वो उसने बताया। या इसके लिए एक वर्ड और है एलमेंट, ये आपके कॉम्पिटिटिव english में बहुत आता है। एलमेंट का मतलब कष्ट, दुख या परेशानी या जो पीड़ा होती है उसको एलमेंट कहा जाता है। तो ही नरेटेड his trauma या एलमेंट टू his mother. माँ ने कहा, मदर सेड, गांव में एक साधु ठहरे हुए हैं, there is a saint staying in the village, तुम जाओ और उनसे संपर्क करो, गो एंड कॉन्टैक्ट हिम। अगले दिन लड़का साधु के पास गया। Next day the boy went to the saint. साधु ने उसे देखकर पूछा कि तुम बहुत ही बुझे बुझे उदास दिखाई दे रहे हो, तुम इतने परेशान क्यों हो? Why do you appear so haggard, why do you appear so haggard. अब आप कहेंगे ये हैगार्ड क्या है? हैगार्ड वर्ड वो है जब किसी इंसान को निराश और उदास और परेशान होता है तो उसके लिए वर्ड यूज़ करते हैं हैगार्ड। तो why do you appear so haggard. उसने कहा कि मैं एक समस्या से ग्रसित हूँ या मैं एक समस्या से पीड़ित हूँ। तो किसी भी चीज़ से अगर आप ग्रसित या पीड़ित होते हैं तो उसे कहते हैं विक्टिम ऑफ, पीड़ित होना या ग्रसित होना। तो I am victim of trauma या I am victim of an ailment. साधु ने कहा कि तुम्हारी क्या समस्या है? The saint asked him what is your what is your agony. देखिए एक वर्ड और आ गया, एगोनी। एगोनी, एगोनी मतलब पीड़ा, तुम्हारी क्या दर्द है, क्या पीड़ा है, what is your agony. लड़के ने उसे अपना दुखड़ा सुना दिया। The boy narrated his trauma. साधु ने कहा कि एक काम करो, do one thing, कल मुझसे कल सुबह मुझसे नदी के किनारे मिलना। Meet me tomorrow on the bank of river in the morning. अब साधु ने कहा, लड़के की समझ में नहीं आया कि ये क्या बात हुई, लेकिन वो घर चला गया। He left the place. वह उलझन में था, यानी कि he was in He was in dilemma. इसको english में लिख देते हैं, he was in dilemma. तो इन डायलेमा का मतलब जब आप उधेड़ बुन में रहते हैं, उलझन में रहते हैं, क्या करें क्या ना करने वाली स्थिति होती है, तो उसे कहते हैं इन डायलेमा। तो he was in dilemma, ठीक। वह रात भर सो नहीं सका, he could not sleep the whole night. अगले दिन वह देर से जागा, next morning he got up late. जल्दी से वह किनारे की तरफ गया। अब देखिए क्या होता है, जब आप किसी तरफ तेज़ी से भागते हैं तो एक तो रन होता है, लेकिन जैसे मान लीजिए किसी मॉल में कोई डिस्काउंट हो या कोई ऑफ़र या बम्पर ऑफ़र हो, तो वहाँ पर लोगों की भीड़ एक साथ आती है, तो उसको कहते हैं रश्ड। ही रश्ड कहाँ? He rushed to the bank of river, he rushed to the bank of river. उसने देखा, he saw, साधु वहाँ पर टहल रहे थे। The Saint was, टहलने की आपको पता है, वॉकिंग आपको सबको पता है, लेकिन यहाँ पर एक वर्ड आपको दे रहे हैं कि the saint was ambling, A M B L I N G. The saint was ambling over there. Ambling का मतलब जब आप आ, मौज मस्ती के लिए या मस्ती में टहलते हैं तो उसके लिए एम्बल वर्ड आता है, ठीक है। The saint was ambling. वह साधु के पास गया, he went to the saint. साधु ने उससे पूछा, the sadhu, the saint asked him, एक बात बताओ, टेल मी वन थिंग, क्या तुमने स्नान किया है या क्या तुम नहा करके आए हो? Have you taken a bath? साधु ने एक सवाल किया, have you taken a bath, have you taken a bath. अब ये सवाल बड़ा अजीब था, नहीं समझे कि वो अपनी परेशानी लेकर के आया, साधु ने उससे कहा कि क्या तुम नहा करके आए हो, लेकिन चूंकि वो साधु थे, सेंट थे, महापुरुष थे, तो उसने कोई सवाल नहीं किया। उसने कहा कि मैं देर से उठा, I got up late, इसलिए नहा नहीं सका, so I couldn't take a bath. तो साधु ने कहा एक काम करो, जस्ट do one thing, सामने नदी है, जाओ नदी में स्नान करो, go and take a bath in. लड़के ने वैसा ही किया, the boy did so. जब वह नदी में नहा रहा था, when he was taking bath in the river, साधु ने उसे पीछे से धक्का दे दिया। मैं इसको रब कर देता हूँ क्योंकि स्टोरी थोड़ी सी आगे भी है, ठीक है।
The saint pushed him back. साधु ने उसे पीछे से धक्का दे दिया। अब क्या हुआ, लड़का जो है नदी में डूबने लगा। The boy was drowning in the river. और तो और साधु ने उसकी एक टांग पकड़ ली। और तो और, इसको english में कहते हैं मोर ओवर। मोर ओवर याद रखिएगा, बहुत काम आएगा आपके। जैसे आपने कहा कि यार उसने मुझे पानी तक नहीं पूछा, और तो और उसने मुझे बैठने के लिए भी नहीं कहा, है ना, तो इसको english में कहते हैं मोर ओवर। तो और तो और साधु ने उसकी टांग पकड़ ली। <coughs> Moreover the saint hold his leg. लड़का जो है पानी में डूब रहा था और उसको सांस लेने में दिक्कत हो रही थी या वो सांस नहीं ले पा रहा था। He was unable he was unable to take breath. थोड़ी देर के बाद आफ्टर सम टाइम साधु ने उसका पैर छोड़ दिया। The sadhu, the Saint, छोड़ने क्या होगी, लेफ्ट, लीव के second form left. The saint left his leg. जैसे तैसे वह पानी के ऊपर आया या नदी के बाहर आ गया। अब देखिए, अगर आपने कुछ दिन पहले का वीडियो देखा हो तो मैंने उसमें बताया था जैसे तैसे। जैसे तैसे को english में कहते हैं somehow or the other, somehow or the other. ठीक, जैसे तैसे वह पानी के ऊपर आ गया। Somehow or the other he came out of the river. ठीक, वह गहरी गहरी सांसें ले रहा था। He was taking deep breath. इसी बीच आप देखिए, इसी बीच का मतलब इन the mean time, याद रखिए, छोटी छोटी चीज़ें याद रखिएगा। इसी दौरान या इसी बीच या, है ना, इसके english में कहते हैं इन the mean while, या कभी कभी इन the mean time भी बोल देते हैं। साधु उसके पास आए, the saint came to him. साधु ने इससे पूछा, the sadhu asked him, एक बात बताओ, टेल मी वन थिंग, जब तुम गहरे पानी में थे या जब तुम पानी में डूब रहे थे तो तुम्हें क्या चीज़ की आवश्यकता सबसे अधिक लग रही थी? When you were in the deep water, what was your biggest need? What was your biggest need? सबसे बड़ी ज़रूरत क्या थी तुम्हारी? लड़के ने कहा, the boy said, मुझे कुछ नहीं सूझ रहा था सिवाय ताज़ी हवा के। I didn't think anything except the fresh air. साधु ने कहा कि यही तुम्हारी परेशानी का हल है। This is the panacea of your problem. Panacea मतलब हल। This is the panacea of your agony.
जो तुम्हारी पीड़ा है उस उस पीड़ा का, उस कष्ट का यही हल है। This is the panacea of your problem. लड़के ने कहा, the boy said, I couldn't understand, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। What are you saying, कि आप क्या कह रहे हैं। साधु ने कहा, let me explain, मुझे समझाने दो। जैसे जब आप पानी में थे तो आपको सिवाय ताज़ी हवा के कोई चीज़ सूझ नहीं रही थी, वैसे ही जब आप इस दुनिया में हैं और इस दुनिया में चाहते हैं कि आप कामयाब हों तो आपको सब कुछ भूल करके सिर्फ और सिर्फ अपने टारगेट के बारे में ही सोचना चाहिए। Think only about your target, except anything, and you will become successful in your life, और आप अपनी ज़िंदगी में कामयाब हो जाएंगे। तो that was the this is the story in short. और आपने देखा कि इसमें बहुत सारे वर्ड इससे पहले स्क्रीन पे थे और ये वर्ड्स भी आपके काम आएंगे। तो इसको अब इस स्टोरी को मैं फिर से शॉर्ट में नरेट कर देता हूँ हिंदी में, ताकि सबको क्लियर हो जाए। और फिर वो जो वर्ड्स मैंने आपको दिए हैं उन वर्ड्स की मदद से आप english बनाइएगा और वो जो english स्टोरी होगी उसको आप अपने फ्रेंड्स के साथ या नहीं हो तो अपने अकेले में ही आप उसको थोड़ा लाउड होकर के पढ़िएगा। और ये प्रैक्टिस अगर आप कर लेंगे एक हफ्ते दस पंद्रह दिन, तो निश्चित रूप से आपका जो अंग्रेजी का डर है, जो अटक है, वो धीरे धीरे रिमूव होगी। And one day or the other you will be able to speak English without any hesitation. Thank you. चलिए, तो आज की स्टोरी थी ये आपके लिए और उम्मीद करते हैं कि चीज़ें समझ में आई होंगी आपको। तो मिलते हैं इसी तरीके की नेक्स्ट स्टोरी के साथ अगले सेशन में। आज के लिए इतना ही, और चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहिएगा। And thanks for watching this video. और लास्ट में ये कहेंगे कि जैसे ये पेंडेमिक का टाइम चल रहा है तो please stay home and stay safe and keep on learning with the help of online instrument. Thank you.